Hello friends, welcome to my channel momskidscare. मैं इस वीडियो में चंद्र ग्रहण के बारे में बात करने वाली हूँ। जो 16 जुलाई 2019 को जो चंद्र ग्रहण लगने वाला है, उसका टाइमिंग, उसका सूतक काल कब स्टार्ट होगा, कब समाप्त होगा और प्रेग्नेंट लेडी को क्या-क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, वही सब डिस्कस करने वाली हूँ। मेरे चैनल में बहुत सारे सब्सक्राइबर हैं, जो फ्रेंड्स मेरे अभी प्रेग्नेंट हैं, ये वीडियो उनको बहुत हेल्पफुल होने वाला है। साइंटिफिकली क्या आपको फॉलो करना है वही मैं बताऊंगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले जान लेते हैं जो 16 जुलाई 2019 ट्यूसडे को जो चंद्र ग्रहण होने वाला है उसका क्या टाइमिंग है। तो ग्रहण का समय जो स्टार्ट होगा रात को एक बज के तीस से बत्तीस मिनट से स्टार्ट होगा और ये समाप्त होगा सुबह के चार बज के तीस से बत्तीस मिनट पे। और जो सूतक समय है उसका टाइमिंग है शाम चार बज के तीस मिनट से स्टार्ट होगा और चंद्र ग्रहण के जो समाप्त टाइमिंग है उस टाइमिंग में भी सूतक काल समाप्त होगा। तो सूतक काल का समय है शाम के चार बज के तीस मिनट से शाम के चार बज के बत्तीस मिनट पे। तो ये चंद्र ग्रहण इंडिया में दिखाई देगा और इंडिया में जो जो मान्यताएं हैं प्रेग्नेंट लेडी को लेके चंद्र ग्रहण के दौरान, उसको पहले मैं पॉइंट वाइज बताती हूँ। उसके बाद इसमें से कौन सा कौन सा आपको नहीं फॉलो करना है, क्या करना है, नहीं करना है साइंटिफिकली, वो उसके बाद बताऊंगी। तो पहले हमारे यहाँ पे इंडिया में बोला जाता है चंद्र ग्रहण के दौरान प्रेग्नेंट लेडी को बाहर नहीं जाना चाहिए। फिर जो छुरी चाकू जो नोकीला चीज़ है उससे कुछ नहीं काटना चाहिए, नहीं तो बच्चे का ऐसे लिप्स ऐसे कट्स लग जाता है, उस टाइप का बच्चे बर्थ होते हैं। फिर टॉयलेट नहीं जाना चाहिए। तुलसी का पत्ता मैंने एक ग्रुप में ऐसे व्हाट्सएप ग्रुप में पढ़ा था, ग्रहण के टाइम तुलसी का पत्ता मुंह में डाल के रखना चाहिए। फिर सोना नहीं चाहिए और सूतक काल जब तक लगेगा तब तक तो खाना भी नहीं खाना चाहिए और जब ग्रहण खत्म होगा उसके बाद नहाना चाहिए, पूजा पाठ नहीं करना चाहिए। वही सब मैंने सुना हुआ है। उसके बाद भी बहुत सारे होगा, आपको पता ही होगा। तो अब बात करते हैं पॉइंट वाइज, ये इसमें से कौन सा आपको फॉलो करना है और क्या सही है। तो जब चंद्र ग्रहण होता है, होता क्या है, ग्रहण के टाइम जो चंद्रमा का ग्रेविटेशनल पुल होता है, due to that gravitational pull समुंदर में बहुत जोर की लहरें उठती हैं। तो सेम इफेक्ट फील होता है हमारे बॉडी में। ह्यूमन बॉडी 60% से भी ज्यादा वाटर होता है, तो इसके वजह से क्या होता है, हमारे बॉडी में भी सेम इफेक्ट फील होता है ड्यू टू ग्रेविटेशनल पुल। तो चंद्र ग्रहण के दौरान प्रेग्नेंट लेडी अगर बाहर जाएंगे तो होता क्या है, बाहर जाने से जो Due to that gravitational pull चंद्रमा का ग्रेविटेशनल पुल के वजह से बीपी हाई हो जाता है, है बीपी हाई होने का चांसेस रहता है, बहुत सारे हार्मोनल चेंजेस होने का चांसेस रहता है और जो पल्स रेट है ये भी हाई हो जाता है। उसके वजह से बहुत सारा स्ट्रेस होता है, टेंशन जैसे फील होता है। तो इसीलिए मना किया जाता है कि बाहर ना जाए। तो ये वैलिड रीजन है, साइंटिफिकली भी वैलिड है, आप बाहर ना जाएं ग्रहण के दौरान, घर में ही रेस्ट लें। सेकंड, खाना नहीं खाना चाहिए। तो ग्रहण के टाइम होता क्या है, जो बैक्टीरियल ग्रोथ बहुत स्पीड से होता है, इसके वजह से जो कुक्ड फूड है, चावल हुआ, दाल हुआ, जो आप पहले से खाना बना के रखे हैं, उसमें बैक्टीरियल ग्रोथ बहुत ज़्यादा होता है, मच्छर का ग्रोथ बहुत ज़्यादा होता है। इसीलिए जो कुक्ड फूड है उसको आप अवॉइड करिए, जो बना बनाया हुआ खाना है उसको मत खाइए। हाँ, जो ड्राई फ्रूट्स है, फ्रेश जो फ्रूट है, एप्पल हुआ, बनाना है, उसको आप फ्रेशली काट के उसी टाइम काट के खा सकते हैं। फिर ड्राई फ्रूट्स खा सकते हैं, बिस्किट खा सकते हैं, जूस पी सकते हैं। तो आप क्या करिए, ऐसा तो प्रेग्नेंट लेडी को हर सब चीज़ माफ़ होता है, बूढ़े बुजुर्ग बच्चे इनको सब चीज़ माफ़ होता है। तो घर में अगर बूढ़े बुजुर्ग भी हैं उनके ऊपर भी ये लागू होता है। तो आप प्रेग्नेंट हैं तो हर दो घंटे में एक बार आपको खाना खाना है, पूरा कंटिन्यूस चार पाँच घंटा भूखे मत रहिए। अगर आप कुक्ड फूड मत लीजिए, ड्राई फ्रूट्स, जूस, बिस्किट, जो मिक्सचर, ये सब खाना आप खा सकते हैं। फिर कहीं कहीं बोला जाता है कि तुलसी का पत्ता डाल के खाने में खाते हैं, तो ये इसीलिए होता है क्योंकि तुलसी का पत्ता जो होता है वो एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होता है, तो उसको डालने से जो बैक्टीरियल ग्रोथ हुआ होता है उसको वो खत्म कर देता है। तो ये भी आप कर सकते हैं, ये भी बहुत अच्छा रहता है। वैसे भी तुलसी का पत्ता हेल्थ के लिए बहुत अच्छा रहता है। देन बाहर जो टॉयलेट नहीं जाना है, तो पहले क्या होता था, बाहर टॉयलेट जाते थे, मच्छर का ग्रोथ बहुत जल्दी होता है ग्रहण के दौरान, इसीलिए बाहर नहीं जाते थे टॉयलेट। तो आप घर में बाथरूम यूज कर सकते हैं, टॉयलेट जा सकते हैं, क्योंकि घर में तो मच्छर का ग्रोथ होना चांसेस बहुत कम है। देन बात करते हैं पूजा पाठ। हाँ ठीक है, अगर घर में जो बड़े बुजुर्ग हुए हैं वो आपको बोल रहे हैं कि पूजा पाठ मत करो, मूर्ति को टच मत करो, ठीक है, उनका मन रखने के लिए कुछ रूल फॉलो कर लीजिए, उसमें कोई हार्म नहीं है। आप अगर पूजा पाठ नहीं करेंगे थोड़ा टाइम के लिए तो भी भगवान नहीं रूठने वाले, वो भी जानते हैं कि आप प्रेग्नेंट हैं, वो भी सम, इतना समझते हैं। फिर बात करते हैं नहाने का। फिर घर के जो बड़े बुजुर्ग होते हैं वो बोलते हैं कि ग्रहण समाप्त होने के बाद नहाना चाहिए। ये फैक्ट है, इसको फॉलो करना चाहिए, क्योंकि ग्रहण के दौरान जो हार्मफुल रेज, जो विकिरण बॉडी एब्जॉर्ब करता है, उसको बाहर निकालने के लिए नहाना चाहिए। तो आप बिल्कुल नहाइए। हाँ ठीक है, अगर सर्दी लग रहा है तो वार्म वाटर में नहाइए, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। जो विकिरण एब्जॉर्ब किया है बॉडी ग्रहण से, ग्रहण के दौरान उसको आपको निकालना है नहाने के बाद।
तो ये सब है साइंटिफिक रीजन ग्रहण के दौरान आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। आपको फुल रेस्ट लेना है, हर दो घंटे में एक बार खाना खाना है, चाहे आप ड्राई फ्रूट्स लें या जूस लें। सो फ्रेंड्स आई होप आपको क्लियर हो चुका होगा कि ग्रहण के दौरान आपको क्या करना है। अगर घर में बूढ़े बुज़ुर्ग कुछ सजेस्ट कर रहे हैं तो उसको जो आपको ठीक लग रहा है, साइंटिफिकली ठीक लग रहा है, उसको मानिए, उनको भी नाराज़ करना आ, सही नहीं है। खाना मत स्किप करिए। सो फ्रेंड्स आई होप ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। अगर हेल्पफुल लगा तो प्लीज़ जो लोग प्रेग्नेंट हैं उनके साथ इसको शेयर कर दीजिए और मुझे कमेंट्स करिएगा कि मेरा वीडियो आपको कैसा लगा, और वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। And thanks for watching this video and thanks for subscribing my channel momskids care.